आम आदमी पार्टी संगठन विस्तार के साथ साथ आने वाले नगरपरिषद त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की तैयारी और जनहित की मूलभूत आवश्यकताओं, बिजली, पानी, शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क और रोजगार सहित भ्रष्टाचार जैसे मुद्दों पर गंभीर है। जनहित की लड़ाई लड़ते हुए दिल्ली की तर्ज पर आम जनता को राहत पहुंचाना चाहती है।
इस आशय के साथ आज छपारा इकाई द्वारा मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को 5 सूत्रीय मांगों का एक ज्ञापन पत्र सौंपते हुए तत्काल संज्ञान लिए जाकर कार्रवाई की अपेक्षा की गई। कार्रवाई न होने पर जनता के साथ उग्र आंदोलन की चेतावनी भी दी गई है। उक्त जानकारी आपकी ओर से जारी प्रेस विज्ञप्ति में जिला मीडिया प्रभारी राजेश पटेल ने दी है। राजेश पटेल ने प्रेस विज्ञप्ति के साथ 5 सूत्रीय प्रमुख मांगों की ज्ञापन की कॉपी भी प्रेषित की है। sivni से महफूज अंसारी की रिपोर्ट।
हमने माननीय तहसीलदार महोदय छपारा के माध्यम से मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी को 5 सूत्री मांगों को लेकर के नगर पंचायत छपारा और तहसील, जो छपारा तहसील के अंदर में जो गांव आते हैं, यहाँ पर वो जो जन समस्याएं हैं उसको लेकर के 5 सूत्री मांगों का ज्ञापन सौंपा है, जिसमें प्रमुख रूप से जो अभी गर्मी का समय है और जो हमारे किसानों की कईयों एकड़ ज़मीन यहाँ फायर ब्रिगेड नहीं होने से जल गई, समय पे फायर ब्रिगेड गाड़ी नहीं पहुँच पाई। इसके कारण से किसानों को तो नुकसान हुआ ही हुआ है, साथ साथ में शासन को भी भारी राजस्व का नुकसान उठाना पड़ा है। दूसरी मांग है जो यहाँ पर बारिश के समय में मध्यप्रदेश सड़क विकास प्राधिकरण इकाई 2 के द्वारा जो पुल निर्माण करवाया गया था और जिसकी जो पिछली बारिश में बह गया था और माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने उसकी जांच के लिए आदेश किए थे एक कमेटी बना करके। हमें विश्वस्त सूत्रों से जानकारी लगी कि उस जांच कमेटी ने पूरा लीपापोती करने का काम किया है और जो दोषी अधिकारी निलंबित किए गए थे उनको बहाल करके अन्यंत्र ज़िले में पदस्थापना उनकी कर दी गई है, जिससे लगभग हमारे देश प्रदेश की जनता का टैक्स की कमाई का गाढ़ा रुपया लगभग 3 करोड़ से अधिक बंदरबाट हुआ है। हम उसकी मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री से पुनः जांच की मांग करते हैं और नहीं तो मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री से हम कहते हैं कि उन्होंने जनता के साथ में उस समय जो वादा किया था उस रिपोर्ट को वो जो सार्वजनिक करें और जनता को बताएं कि आखिर उनके द्वारा जो आदेशित किया गया था कि इस पर निष्पक्ष जांच होगी, वो निष्पक्ष जांच कहाँ है, हम वो जानना चाहते हैं। आम आदमी पार्टी हमेशा भ्रष्टाचार के मुद्दे पे, बिजली, पानी, शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क जैसे मुद्दों पे हमेशा गंभीर रही है, संवेदनशील रही है और हमेशा रहेगी। आने वाले समय में इस प्रकार हम लोग हमेशा लड़ाई लड़ते रहेंगे। अभी वर्तमान में हम लोग यहाँ पर हमारा संगठन विस्तार का काम चल रहा है और भी संगठन उसके साथ साथ में हम लोग जनहित के जो मुद्दे हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं उसके प्रति हम जनता को जागृत करते हुए उसकी लड़ाई लड़ रहे हैं। धन्यवाद।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news। हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।